हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। बाटियाँ तो आपने बहुत टाइप की खाई होगी, लेकिन इतनी खस्ता बाटी आपने कभी नहीं खाई होगी। ये बाटी खस्ता होने के साथ हेल्थी भी है। ऐसी परफेक्ट हेल्थी टेस्टी बाटी कैसे बनाएं वो सब इस वीडियो में देखेंगे। तो फिर देर किस बात की, चलिए ये हेल्थी टेस्टी बाटी बनाना शुरू कर लेते हैं। बाजरे की बाटी बनाने के लिए सबसे पहले बाजरे का आटा लेंगे। अब कंफ्यूज ये रहता है कि बारीक कण वाला आटा ले कि मोटे कण वाला। ज़्यादा खस्ता बनाने के लिए आप मोटे कण वाला आटा लीजिएगा। अंतर इतना सा है, अगर आप बारीक कण वाला आटा लोगे तो थोड़ी सी गले में लास्ट में से चिपकेगी, आपको ऐसे लगेगा कि बाटी कचकची सी है। इतनी खस्ता नहीं बनेगी जितनी खस्ता मोटे कण वाले आटे से बनेगी। वैसे जो आपके घर में अवेलेबल हो आप वो ले सकते हो। मैं मोटे कण वाला आटा ले रही हूँ और एक छलनी में इसे डालकर छान लेंगे। छानना ज़रूरी क्यों है, जब बाजरे को अपन पिसवाते हैं तो थोड़े से ऐसे रेसे रेसे रह जाते हैं, रफ कण रह जाते हैं। आटा परफेक्ट लगे उसके लिए छानना ज़रूरी है। अब नीचे से गैस ऑन करके एक बर्तन में पानी लेंगे और पानी को उतना गर्म करेंगे कि हाथ लगा सके, मतलब गुनगुना गर्म है। ज़्यादा गर्म भी मत कर दीजिएगा वरना हाथ नहीं लगाया जाएगा। जब गर्म हो जाए तब अपन नीचे से गैस बंद करके इसे उतार लेंगे। बहुत लोग ये कहते हैं आटे में वो मिलाओ, फलाना मिलाओ, ढीकरा मिलाओ तो है ना खस्ता बनेगी। कुछ नहीं मिलाना है, टेस्ट के अकॉर्डिंग सिंपल नमक है। नॉर्मल जो गेहूं के आटे में अपन नमक डालते हैं रोटी बनाने के लिए या बाटी बनाने के लिए, उससे ज़्यादा क्वांटिटी में थोड़ा सा लेंगे। जो गुनगुना पानी अपन ने गर्म किया है वो धीरे धीरे करके ऐड करेंगे, एक साथ ऐड मत कर दीजिएगा वरना आटा थिक हो जाएगा। आटे को लगाना कैसे है, ऐसे गूंथना नहीं है हाथों से। आटे को हाथ की लास्ट वाला जो छोर है हथेली का, उसे ऐसे मसलेंगे और ये सूखे आटे को भी इसमें मिला लेंगे। आटा ना तो आपको मीडियम लगाना है ना ही ज़्यादा थिक लगाना है। जो भी अपन बाटियाँ लगाते हैं उसके मुकाबले ये बाजरे का आटा अपन टाइट लगाएंगे। अगर थिक कर देंगे तो शेप अच्छी नहीं बनेगी और जिसमें अपन इसे पकाएंगे उसमें चिपकने का ज़्यादा डर रहेगा, इसलिए आटा अपन टाइट लगाते हैं। आप सोच रहे होंगे कि आटा तो ठंडे पानी से भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं बाजरे के आटे में ग्लूटेन नहीं होता है, आसानी से चिपकता नहीं है। आटा स्मूथ नहीं रहेगा तो परफेक्ट बाटी नहीं बनेगी, इसलिए अपन इसे गुनगुने पानी से लगाते हैं।
और देखिए जो अपन गेहूं का आटा लगाते हैं उससे तो बहुत फटाफट लग जाता है ये आटा। अब इसे एक जगह इकट्ठा कर लेंगे। अब एक छोटा सा बंच लेकर ऐसे करेंगे और इसमें से बाटी की लोई तोड़ेंगे। साइज क्या रखनी है, अगर मोटे कण वाला है तो मीडियम साइज रख सकते हो, बारीक कण वाला आटा लिए हो तो बिल्कुल छोटी छोटी गोलियां बनाइएगा। जैसे मेरा आटा मोटे कण वाला है तो मैं मीडियम साइज की, मीडियम साइज में भी आपको बहुत ज़्यादा मोटी लोई नहीं बनानी है, ऐसी छोटी मीडियम में बनानी है साइज आपको, वरना सिकाई करने में आपकी गैस बहुत ज़्यादा जाएगी और टाइम भी बहुत लगेगा। बाटी को गोल मटोल कैसे करना है, ऐसे दोनों हाथ के बीच में लोगे और ऐसे गोल गोल घुमाओगे तो अपने आप ही इसकी शेप गोल मटोल हो जाएगी। ऐसे करके सारी लोइयों को बाटी की शेप दे देनी है गोल मटोल। फिर से नीचे से गैस ऑन करके एक बाटी में कर लेंगे। पहले इसे गरम कर लीजिएगा। जब ये हल्का सा गरम हो जाए इस पर बाटियां रखेंगे। ऐसा बाटी मेकर ना हो तो आप माइक्रोवेव में भी इसकी सिकाई कर सकते हो। अब हम शादी पार्टियों में या किसी फंक्शन में ये बाटियाँ कैसे बनाते हैं, गाय के जो कंडे होते हैं उनको जलाकर जो राख बचती है उनमें इनकी सिकाई करते हैं। अब घर पे तो कहाँ से गाय के कंडे लेके आए या लकड़ी कोयले की राख लेकर आए, इसलिए मैंने ये ओवन लिया है। और पहले गांव के घरों में तो चूल्हे होते हैं, जो राख बच जाती थी उसी में गोल मटोल बाटियां करके और फिर सिकाई कर लेते थे। इनकी सिकाई करने के लिए गैस की फ्लेम ना तो आपको हाई रखनी है ना ही मीडियम, लो फ्लेम पर इनकी सिकाई करेंगे। बाजरा पकने में टाइम लगता है, हाई फ्लेम कर देंगे तो जल जाएगा लेकिन इसकी सिकाई नहीं होगी, इसलिए मैं ज़्यादा ध्यान इसी पे दे रही हूँ कि लो फ्लेम करना है। इधर मैं बथुए की कढ़ी भी साथ में बना रही हूँ। बथुए की कढ़ी और बाजरे का कॉम्बिनेशन बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। थोड़ी देर बाद में आपको ऐसे लगे कि ये पलट जाएगी तो आप इन्हें एक बार पलट दीजिएगा। अगर आप ऐसे पलटोगे नहीं तो क्या होगा, एक तरफ से इनकी सिकाई हो जाएगी और दूसरी तरफ से ये कच्ची की कच्ची रह जाएगी। जो उठे उसे ही पलटना है, ऐसे ज़बरदस्ती पलटोगे तो ये देखिए मेरी एक बाटी में क्रस हो गया है ना, वैसे थोड़ा सा भाग इनका टूट जाएगा ज़बरदस्ती इन्हें उठाओगे तो। पलट लेने के बाद बीच बीच में चेक करते रहिएगा और ढककर इनकी सिकाई करेंगे।
बाटियों को चाहो तो आप और हल्की सी करारी कर सकते हो। धीमी धीमी आंच पर ये देखिए इनकी सिकाई हुई है, कहीं से जली नहीं है। मेरे सारे घर वाले बाद में खाएंगे तो मैं इन्हें ज़्यादा करारी नहीं कर रही हूँ। आप तुरंत खा रहे हो तो इन्हें करारी कर लीजिएगा। अब नीचे से गैस बंद कर देंगे। अपनी गोल मटोल सी बाटियाँ बनकर तैयार हो चुकी है। बिना सब्जी के ही आप इसे चट कर जाओगे। बस इसमें थोड़ा सा देसी घी डालिए गरम करके, हम्म, हम्म, मज़ा आ जाएगा आपको खाकर। बाजरे की बाटी गुड़ के साथ भी खा सकते हो और किसी कड़ी सब्जी के साथ खाओगे तो भी टेस्टी लगेगी। और ऐसे घी से चोपड़ कर सिंपल खाओगे ना तो भी मज़ा आ जाएगा आपको खाकर। और देखिए कितनी खस्ता है। मैंने जो कढ़ी बनाई है उसी में मैं चूरा कर रही हूँ। बथुए की कढ़ी कैसे बनाएं उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप क्लिक करके ज़रूर देखिएगा। मुझे उम्मीद है मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।